नमस्कार साथियों, आज बात करेंगे कुष्ठ रोग से संबंधित जांचों बारे में कि कुष्ठ रोग जिसको लेप्रोसी हम लोग बोलते हैं मेडिकल भाषा में, इसको कोढ़ रोग नाम से भी जाना जाता है, इसको कैसे पहचानें, इसके लिए क्या जांचें उपलब्ध हैं। तो आप ये समझें कि इसकी जांचों की बात करें तो जांचें इसमें बहुत ही लिमिटेड उपलब्ध हैं, बहुत ही कम ऐसा बोल सकते हैं। मतलब इसमें खून में कुछ नहीं पता चलता। इसमें आप अगर कोई CT scan, x ray, MRI कराएंगे कुछ नहीं पता चलेगा, क्योंकि लेप्रोसी जो कुष्ठ कोढ़ की बीमारी है वो स्किन की है, त्वचा की बीमारी है और इसके नीचे जो नर्व होती है, नसें, उसकी बीमारी है। तो अगर जानना है तो उन्हीं को एग्जामिन करके पता चल सकता है। इसलिए मोस्टली इसकी डायग्नोसिस जो होती है कि किसी को लेप्रोसी है कि नहीं, वो क्लिनिकली होती है, मतलब लक्षण देख के होती है। अब लक्षण कैसे आते हैं, इसमें हाइपोपिगमेंटेड पैच हम लोग टर्म यूज करते हैं कि जो निशान होता है वो स्किन से थोड़ा हल्के कलर का होगा, बाहर की तरफ हल्का सा उभरा हो सकता है, रेड कलर का हो सकता है, और ये निशान एक दो तीन पाँच दस बारह हो सकते हैं। डिपेंड करता है कि लेप्रोसी किस टाइप की है। एक होती है जिसमें बैक्टीरिया कम होती है, जिसको पॉसीबैसिलरी या ट्यूबरकुलोइड टाइप को बोलते हैं, उसका इलाज भी थोड़ा कम चलता है, कम खतरनाक होती है। एक होती है मल्टी बेसिलरी, जिसमें खूब सारे बैक्टीरिया होते हैं, शरीर की इम्यूनिटी कम रहती है, शरीर के बहुत सारे अलग अलग हिस्सों में अफेक्ट कर सकती है। स्किन नर्व के अलावा ये नाक के अंदर, कान के अंदर, आँख में भी इसका अफेक्ट आ सकता है, टेस्टिस में आ सकता है, लैरिंग्स वगैरह में भी आ सकता है, तो उसका इलाज भी ज़्यादा चलता है। तो उसमें बहुत सारे लीजन हो सकते हैं। तो इसको जानने के लिए जो सबसे अच्छा टेस्ट है या इकलौता टेस्ट ही बोल सकते हैं कि इसमें स्प्लिट स्किन स्मीयर टेस्ट बोला जाता है। मतलब जहाँ पे भी निशान है, जैसे किसी को मान लो कि यहाँ पे हाथ में है, तो वहाँ से एक हल्का छोटा सा टुकड़ा लिया जाएगा जिसकी ए एफ बी स्टेन की जाती है, एसिड फास्ट बेसिलाई स्टेन। यही स्टेन टीबी के बैक्टीरिया को भी पता करने के लिए की जाती है, क्योंकि दोनों बीमारियां चाहे टीबी हो चाहे लेप्रोसी, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस होता है टीबी के लिए, माइकोबैक्टीरियम लेप्रोसी कराता है। तो ये माइकोबैक्टीरिया की बेसिकली ए एफ बी जांच है। हालांकि उतना स्ट्रांग इसमें रिएक्शन नहीं होती, ये वीक ए एफ बी पॉजिटिव आता है, तो ये स्टेन करने से पता चल जाता है कि बैक्टीरिया है कि नहीं। हालांकि अगर कम बैक्टीरिया वाली बीमारी होगी, ट्यूबरकुलाइड टाइप का लेप्रोसी होगा, पॉसीबैसिलरी टाइप का होगा, तो हो सकता है कि वो स्मीयर निगेटिव आए। अगर मल्टीबैसिलरी का है, लेप्रोमेटस है, तो ये जो स्किन का टुकड़ा लिया उसमें ए एफ बी की जांच कराएंगे तो पॉजिटिव आएगा और इसकी ग्रेडिंग कर सकते हैं one plus two plus three plus four five, ऐसा वन से सिक्स तक इसकी ग्रेडिंग कर सकते हैं कि कितना ज़्यादा बैक्टीरिया है, मतलब कितनी ज़्यादा बीमारी खतरनाक लग गई है। इसके अलावा जो स्किन का टुकड़ा लिया है उसमें हिस्टोलॉजी की जांच, जिसको बायोप्सी बोलते हैं, मतलब उसके अंदर जो नर्व के अंदर जो इन्वॉल्वमेंट हुआ है उसको देखा जा सकता है। तो नर्व उसमें मोटी हो जाती है, उसके तरफ इन्फ्लेमेटरी सेल्स आ जाते हैं, या जो स्किन है वो थोड़ी सी पतली हो जाती है, उसमें दो चार और चेंजेज आ जाते हैं। तो हिस्टोलॉजी की जांच मतलब बायोप्सी की उसी स्किन के टुकड़े से और एक ए एफ बी का स्मीयर, ये दो जांचें हैं। इसी के द्वारा ये लेप्रोसी कुष्ठ कोढ़ रोग के बारे में पता चलता है और इसके लिए कोई भी जांचें नहीं है। इसको क्लिनिकली फिर diagnose किया जाता है, मतलब डॉक्टर मरीज के लक्षण को देखा, उसको एग्जामिन किया। अब इसमें होता क्या है कि जो पैच बना है, लक्षण की अगर बात करें 90 परसेंट लोगों को लक्षणों के आधार पर ही इसका इलाज चालू कर सकते हैं। बहुत ही क्लासिकल इसमें लक्षण रहता है, अच्छे से दिख जाता है। कुछ लोगों में जांच की जरूरत पड़ती है, मतलब टुकड़ा लेने की जरूरत पड़ती है। तो हाइपोपिगमेंटेड जो पैच होगा, हल्का सा स्किन से कम कलर रहेगा, बीच में चारों तरफ हल्का सा उभरा हो सकता है, रेड कलर को हो सकता है, और उसको बीच में जब टच करेंगे तो कुछ पता नहीं चलेगा, आजू बाजू पता चलेगा, लेकिन वहाँ कुछ चुभाएंगे, ठंडा गर्म का एहसास करवाएंगे, मरीज नहीं बता पाएगा, क्योंकि जो नर्व है, जो नस है, उस ठंडा गर्म को बताती वो लेप्रोसी के बैक्टीरिया ने उसको ख़त्म कर दिया है। इसके अलावा वहाँ पे ना पसीना वगैरह भी उतना नहीं आता है, क्योंकि पसीना आने के लिए वहाँ पे उसकी ग्लैंड होनी चाहिए जो लेप्रोसी के पेशेंट में कम हो जाती है, और नर्व भी ख़राब हो जाती है। नर्व से स्टिमुलस आता है पसीना आने का, वो हिस्सा सूखा रहेगा, हाइपोपिगमेंटेड हल्का रहेगा, वहाँ पे ठंडा गर्म का एहसास नहीं होगा, इससे पता चल जाता है। और इसके अलावा जब बीमारी बढ़ती है तो हाथ पाँव की जो पकड़ है वो ढीली पड़ जाएगी, यहाँ पे चोट लगने से घाव के निशान रहेंगे, आप मरीज जो होते हैं वो जल जाते हैं खाना बनाते समय या कुछ करते समय। तो ये ये भी लक्षण है कि हाथ पाँव में जलन होना, नंबनेस होना, अजीब सा पैरेस्थीसिया होना, शरीर में अलग अलग धब्बे हैं। जब लेप्रोमेटस लेप्रोसी होती है तो ये कान वगैरह ये मोटे हो सकते हैं, नाक के अंदर छेद हो सकता है, आँख में छेद हो सकता है, ये आई लैसेस, आईब्रो वगैरह ये झड़ सकती हैं। तो इस तरीके से और भी फिर लक्षण आने लगते हैं। बहरहाल जांच की बात करें तो यही जांच है कि स्किन जहाँ पे दिख रही है, जहाँ पे भी दिख रही है, अगर कान पे दिख रही है, यहाँ से टुकड़ा ले लिया, नाक से छोटा सा टुकड़ा लिया, उसमें एफ बी स्टेन किया बैक्टीरिया देखने के लिए, बैक्टीरिया दिखा, हो सकता है कुछ में दिखे कुछ में ना दिखे, जिसमें नहीं दिखे उसमें उसी टुकड़े से बायोप्सी की जांच करेंगे तो बैक्टीरिया ने जो चेंजेस प्रोड्यूस किए हैं वो उसमें दिख जाएगा। इसी से डायग्नोसिस होती है। इसका इलाज पक्का है पूरा, छः महीने से बारह महीने डिपेंड करता है किस तरह की बीमारी है उतना चलेगा, लेना चाहिए, उससे बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाती है, मोस्टली बीमारी नहीं आती और दूसरे व्यक्ति को भी इलाज लेने से ये बीमारी लगेगी नहीं। इसके अलावा इसमें ज़्यादा जांच होती नहीं है। ये जो इम्पोर्टेंट टेस्ट होते हैं कुष्ठ रोग के लिए उसके बारे में जानकारी है। उम्मीद है वीडियो हेल्पफुल रहेगा। Thank you.